नमस्कार, मैं Sunita KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए आश्चर्य घटना का पंद्रवां अध्याय। घनानंद बाबू अत्यंत प्रसन्न होकर हंसने लगे। बहुत दिनों के बाद आज उन्होंने नलिनी को इस तरह से प्रसन्न देखा। उनके मन में से एक भारी बोझ हट गया। आज इस चाय पान की सभा शीघ्र भंग न होती, किंतु नलिनी आज यथा समय बाल ना संवार चुकी थी, इसलिए बाल संवारने चली गई। अक्षय भी एक जरूरी काम का बहाना करके बाहर चला गया। योगेंद्र ने घनानंद बाबू से कहा, अब विलंब न कीजिए, जैसे हो नलिनी को बिहा दीजिए। घनानंद बाबू कुछ उत्तर न दे सके। योगेंद्र के मुंह की ओर देखने लगे। योगेंद्र ने फिर कहा, रमेश के साथ नलिनी का ब्याह क्यों ना हुआ, इस बात को लेकर समाज में तरह तरह की बातें हो रही हैं। मैं कहाँ तक किस तरह की सबका मुंह बंद करता फिरूंगा, अकेले कितने लोगों के प्रश्न का उत्तर दे सकूंगा। अगर सब बात खुलासा करने में कोई बाधा न रहती तब तो मैं सबका मुंह तोड़ जवाब देता, लेकिन नलिनी के स्वतंत्र विचार की बात सोचकर चुप ही रहना पड़ता है। अब युक्ति से काम निकालना होगा। उस दिन मैंने अखिल चंद्र को खूब ही फटकारा था। सुना है कि वह नलिनी के विषय में जो चाहे बकता फिरता है। अगर नलिनी का विवाह शीघ्र हो जाए तो सब बखेड़ा मिट जाए। मेरी बात सुनिए, अब विलंब न कीजिए। किंतु ब्याह किसके साथ होगा योगेंद्र? घनानंद बाबू ने पूछा। योगेंद्र, एक व्यक्ति है जो बात सर्वविख्यात हो चुकी है, उससे तो वर मिलना असंभव है। केवल यह एक अक्षय बेचारा ही है, इसे कोई उजरना होगा। ब्याह करने को कहिएगा तो ब्याह कर लेगा, कोई भी गोली खाने को कहिएगा तो गोली भी खा जाएगा। घनानंद, योगेंद्र तुम पागल तो नहीं हो गए हो? क्या अक्षय कुमार के साथ नलिनी कभी ब्याह कर सकेगी? अगर आप कुछ ना बोले तो मैं उसे राजी कर सकता हूँ। नहीं नहीं योगेंद्र, तुम नलिनी को उसके लिए विवश मत करो। तुम उसे भय दिखाकर कष्ट देकर अस्थिर मत करो। अभी कुछ दिन उसे स्थिर रहने दो। वह बेचारी जन्म ही की दुखिया है, बहुत कष्ट भोग चुकी है, विवाह का अभी बहुत समय है। योगेंद्र, मैं उसे कुछ भी कष्ट ना दूंगा, ना किसी तरह का भय दिखाऊंगा, और जहां तक हो सकेगा बड़ी सावधानी और कोमलता के साथ काम करूंगा। क्या आप समझते हैं कि मैं बिना झगड़े के कोई बात बोल नहीं सकता? योगेंद्र बहुत जल्दबाज आदमी था। उस दिन संध्या समय जब नलिनी बाल बांधकर बाहर आई तब योगेंद्र ने ही उसे पुकार कर कहा, नलिनी तुमसे एक बात कहनी है। सुनते ही नलिनी की छाती धड़क उठी। वह योगेंद्र के पीछे धीरे धीरे आकर कमरे में बैठी। योगेंद्र ने कहा, नलिनी बाबूजी के शरीर की अवस्था जैसे दिन ब दिन खराब होती जाती है, यह तुम देख ही रही हो। नलिनी के मुंह से कुछ उद्वेग का चिन्ह दिखाई दिया, वह, वह कुछ बोली नहीं। योगेंद्र, अगर इसका कुछ विशेष यत्न ना किया जाएगा तो वे सख्त बीमार पड़ेंगे, पड़ जाएंगे। नलिनी समझ गई कि पिता के इस अस्वास्थ्य का दोष भी अब उसी के माथे मढ़ा जाता है। वह सिर नीचा करके इस बात को सोचने लगी। योगेंद्र, जो हो गया सो हो गया, बीती भाई बिसार दे, अब आगे की सुधि ले। उन बातों की चर्चा अब एकदम छोड़ देनी होगी। अगर इस समय तुम बाबूजी के मन को संपूर्ण रूप से स्वस्थ रखना चाहो तो जहाँ तक हो सके अपने मन की दुर्वासना को शीघ्र निर्मूल कर डालो। यह कहकर योगेंद्र उत्तर पाने की आशा से नलिनी के मुंह की ओर देखने लगा। नलिनी लज्जा से सिर झुकाए बोली, मैं इन बातों के लिए बाबूजी को कभी नाराज करूंगी, यह तो संभव नहीं। योगेंद्र, मैंने मना माना कि तुम उन्हें नाराज ना करोगे, किंतु इससे और लोग तो चुप ना रह सकेंगे। तो मैं क्या कर सकती हूँ, आप ही कहिए। चारों ओर जो ये भांति भांति की गप्पे उड़ रही हैं, उन्हें रोकने का तो एक ही मात्र उपाय है। योगेंद्र ने जो उपाय मन में सोच रखा है, नलिनी उसका अनुभव कर झट बोल उठी। कुछ दिन के लिए बाबूजी को लेकर पश्चिम प्रदेश में भ्रमण करना क्या लाभदायक ना होगा? दो चार महीने इधर उधर घुमाने से सब बातें ठंडी पड़ जाएंगी। योगेंद्र, इससे भी जैसा चाहिए फायदा ना होगा। तुम्हारे मन में कोई दुख नहीं। इस बात का जब तक बाबूजी को पूरा निश्चय न होगा तब तक उनके मन में बर्छी चुभती रहेगी। उतने दिन वे किसी प्रकार स्वस्थ नहीं हो सकते। योगेंद्र, इससे भी जैसा चाहिए फायदा ना होगा। तुम्हारे मन में कोई दुख नहीं। इस बात का जब तक बाबूजी को पूरा निश्चय ना होगा उनके मन में बर्छी चुभती रहेगी। उतने दिन वे किसी प्रकार स्वस्थ नहीं हो सकते। नलिनी की आंखों में आंसू भरा। उसने झट आंखें पोंछ डाली और बोली, तो आप क्या फरमाते हैं? योगेंद्र, मैं जानता हूँ यह बात सुनने में तुम्हें कठोर मालूम होगी, परंतु यदि तुम सब और की भलाई चाहती हो तो अब अपना विवाह करने में विलंब ना करो। नलिनी कुछ ना बोली, चुप ही रही। योगेंद्र अपनी अधीरता को ना रोक सका। बोला, नलिनी, तुम सब कल्पना के द्वारा छोटी बात को बड़ी करने ही में अपनी प्रशंसा समझती हो। तुम्हारे ब्याह ब्याह के संबंध में जैसा कुछ गोलमाल उपस्थित हुआ है, ऐसा तो कितनी ही स्त्रियों का होता है, परंतु वह झटपट निपट जाता है, नहीं तो उस बात को लेकर घर घर में उपन्यास बनने लगे, तब फिर इससे उद्धार पाने की कोई आशा नहीं रहती। तुमको इन बातों से भले ही लज्जा या ग्लानि ना हो, पर हम सबको तो भाई लज्जा से के मारे जाते हैं, जिससे मेरे घर की बात लेकर किसी को उपन्यास बनाने का अवसर प्राप्त ना हो, ऐसा शीघ्र करना चाहिए। मेरा विचार सुनो, किसी अच्छे कुलीन वर से ब्याह करके इस पचड़े को समाप्त करो। नलिनी इस बात के मर्म को भली भांति जानती थी, इसलिए योगेंद्र की बात उसके हृदय में छुरी की तरह लगी। वह बोली, तो क्या आप समझते हैं मैं कौमार व्रत धारण कर संन्यास ग्रहण करूंगी? योगेंद्र, अगर यह नहीं चाहती तो ब्याह कर लो। स्वर्गपुरी के राजा इंद्र को छोड़ तुम दूसरे को नापसंद करो तब तो संन्यास व्रत ग्रहण करना ही ठीक है। संसार में इच्छा के अनुसार सब पदार्थ किसे प्राप्त होते हैं? जिसे जो मिल जाता है उसी के अनुसार अपने मन को संगठित कर सुखी होता है। और मैं तो यही कहता हूँ, मनुष्य का यथार्थ महत्व इसी में है। सुख का कारण संतोष है।
नलिनी ने मर्माहत होकर कहा, आप ऐसी बात क्यों बोलते हैं? मैंने आपसे पसंद या नापसंद की तो कभी बात नहीं कही है। योगेंद्र, कही तो नहीं, पर लक्षण से तो जान पड़ता है। कभी कभी देखता हूँ तुम निष्कारण या किसी अन्याय कारणवश अपने किसी हितैषी बंधु के साथ तुरंत बिगड़ बैठती हो। उस पर विद्वेष भाव प्रकट करने में तुम्हें जरा भी कुंठित कुंठा नहीं होती। किंतु यह बात तुम्हें स्वीकार करनी पड़ेगी कि अब तक जितने लोगों से तुम्हारी भेंट मुलाकात हुई है, उनमें एक ही शख्स ऐसा है जो तुम्हारे सुख दुख और मान अपमान में सदा एक सा बर्ताव रखता है। इस कारण मैं उस पर मन ही मन बड़ी श्रद्धा करता हूँ। वह तुमको सुखी करने के लिए प्राण तक दे सकता है। यदि ऐसा स्वामी चाहो तो कहीं खोजना ना होगा, और काव्य का ना नायक चाहो तो नलिनी खड़ी होकर बोली, यह आप क्या कहते हैं, ऐसी बात ना कहें। बाबूजी जो मुझे आज्ञा देंगे उसका मैं अवश्य पालन करूंगी। यदि उनकी बात ना मानूंगी तो आप भले ही काव्य की बात छेड़िएगा। योगेंद्र ने तुरंत कोमल स्वर में कहा, बहन क्रोध मत करो, तुम जानती ही हो जब मेरी तबीयत बिगड़ती है तब मेरा दिमाग ठीक नहीं रहता। जो मेरे जी में आता है बक जाता हूँ। बचपन से ही तो देखता आता हूँ। क्या मैं नहीं जानता लज्जा का अंश तुम में कितना अधिक है और बाबूजी पर तुम्हारी कितनी श्रद्धा और भक्ति है। यह कहकर योगेंद्र घनानंद बाबू के कमरे में चला गया। योगेंद्र अपनी बहन के साथ ना मालूम कैसी बातें कर रहा है। घनानंद बाबू अपने कमरे में बैठे मन ही मन इस बात को सोचकर उद्विग्न हो रहे थे और उन दोनों में क्या बातचीत हो रही है यह जानने के लिए वह जाना भी चाहते थे। इतने में योगेंद्र उनके सामने आ खड़ा हुआ। घनानंद उसका मुंह देखने लगे। योगेंद्र ने कहा, नलिनी ब्याह करने को राजी है। आप समझते होंगे मैंने जिद करके उसे राजी किया होगा, पर आप ऐसा ख्याल ना करें। अब एक बार आपके कहने ही से वह अक्षय के साथ ब्याह कहने में कोई उजर ना करेगी। तो क्या मुझे कहना पड़ेगा? घनानंद बाबू ने कहा। योगेंद्र, आप ना कहेंगे तो क्या वह स्वयं आकर कहेगी मैं अक्षय कुमार से ब्याह करूंगी? आप अपने मुंह से कहने में शर्माते हो तो मुझे हुक्म दीजिए, मैं आपकी आश आज्ञा उसे सुना दूंगा। घनानंद बाबू, नहीं नहीं, जो बात मुझे कहनी होगी स्वयं कहूंगा, इतना जल्दी करने की क्या जरूरत है? मेरी सलाह सुनो तो कुछ दिन ब्याह की बात मुलतवी रखो। योगेंद्र, नहीं बाबूजी, अब विलंब करने में कुशल नहीं, इस तरह बहुत दिन न चलेगा, अनेक विघ्न उपस्थित होंगे। योगेंद्र की जिद के आगे किसी घर वाले का कुछ वश नहीं चलता। वह जिस काम पर अड़ जाता है बिना उसे किए छो, नहीं छोड़ता। इस कारण घनानंद उससे डरते थे। उन्होंने बात टाल देने की इच्छा से कहा, अच्छा मैं कहूँगा। योगेंद्र, कहने का आज ही अच्छा मौका है, वह आपको आपकी आज्ञा के इंतजार में बैठी है। जो हो आज ही इस विषय को खत्म कीजिए। घनानंद सोचने लगे। योगेंद्र ने फिर कहा, बाबूजी सोचने से काम ना चलेगा, एक बार नलिनी के पास चलिए। घनानंद, तुम यहीं रहो, मैं अकेले उसके पास जाता हूँ। बहुत अच्छा, मैं यहीं बैठता हूँ, आप जाइए। घनानंद बाबू ने नलिनी की बैठक को बाहर से झांक कर देखा, घर में अंधेरा था। उनके पैर की आहट पाकर वह हड़बड़ाकर उठी और करुण भरी स्वर में बोली, बाबूजी रोशनी बुझ गई, आप बैठिए, मैं बाहर से पुकार कर बत्ती जलाने को कहती हूँ।
उन्होंने कहा, बत्ती जलाने की कोई ज़रूरत नहीं। नलिनी बरामदे में आकर एक कुर्सी पर बैठ गई। घनानंद भी उसके पास दूसरी कुर्सी पर बैठ गए। नलिनी, बाबूजी आप अपने शरीर का कुछ यत्न नहीं करते? घनानंद, बेटी ना करने का तो विशेष कारण है। शरीर की अवस्था कुछ अच्छी है यह समझ करके ही कुछ यत्न नहीं करता। तुम अपने शरीर की ओर एक बार दृष्टि क्यों नहीं देती? नलिनी क्षुब्ध होकर बोली, आप सभी लोग एक स्वर से यही बात बोलते हैं, यह भारी अन्याय है। मैं तो बहुत अच्छी दशा में हूँ। मुझे शरीर की अवहेलना करते आपने कभी देखा है? अगर आपके मन में मेरे शारीरिक स्वास्थ्य के कुछ आवश्यक जान पड़े तो वह आप मुझसे क्यों नहीं कहते? जो आपकी आज्ञा होगी मैं अवश्य करूँगी। मैंने आपकी आदेश के विरुद्ध कोई कार्य किया है? घनानंद, नहीं, कभी नहीं। तुमको मुझ पर पूरा विश्वास है, इसी से मेरी बात पर इतनी निष्ठा है। तुम मेरी संतान हो, मैं कदापि तुम्हारे अनिष्ट की बात नहीं कर सकता। यह तुम भी भली भांति जानती हो। तुमने मेरे मन का आशय समझकर ही काम किया है। यदि मेरा आशीर्वाद व्यर्थ ना हो तो ईश्वर तुम्हें अवश्य चीर सुखी करेंगे, तुम्हारी कामना पूर्ण करेंगे। नलिनी, पिताजी क्या अब आप मुझे अपने पास न रखेंगे? घनानंद, क्यों न रखूंगा? जब तक भाभी नहीं आवेगी तब तक तो मैं किसी तरह आपको नहीं छोड़ूंगी। मैं न रहूंगी तो आपकी सेवा कौन करेगा? घनानंद, मेरी सेवा की क्यों पूछती हूँ? मेरा वैसा भाग्य कहाँ जो तुम मेरी सेवा के लिए मेरे पास बैठी रह सकोगी। नलिनी, घर में बड़ा अंधेरा है, चिराग ले आता हूँ। यह कहकर पास वाले घर से लालटेन ले आई। पिता से कहा, इधर कई दिनों से कुछ न कुछ बाधा हो जाने के कारण संध्या से मैं आपको समाचार पत्र ना सुना सकी। आज का अखबार आपको सुनाती हूँ। घनानंद ने उठकर कहा, अच्छा तुम जरा बैठो, मैं अभी आकर सुनता हूँ। कहकर वह योगेंद्र के पास गए। मन में यह सोचकर आए थे कि योगेंद्र से कहेंगे आज ठीक तरह से बात ना हो सकी, दूसरे दिन होगी। किंतु ज्यों ही घर में आए, योगेंद्र ने पूछा, कहिए क्या हुआ? ब्याह की बात आपने उससे कही? उन्होंने उत्तर दिया, हाँ कही है। उन्हें इस बात का डर था कि पीछे वह स्वयं जाकर फिर कहीं उस बेचारी से बात ही बात में ना सतावे। तब तो आपकी बात पे राजी हुई होगी? हाँ, एक तरह से राजी ही कराया हूँ। तो मैं अक्षय बाबू से बात कर रहा हूँ। घनानंद व्यग्र होकर बोले, नहीं नहीं, अभी अक्षय से कुछ ना कहो, इतनी शीघ्रता करने से सब बात बिगड़ जाएगी और घबराने की कोई बात नहीं, अभी किसी से कुछ कहने की जरूरत नहीं, बल्कि इस बीच में हम सब एक बार पश्चिम घुमाते हैं, उसके बाद सब ठीक हो जाएगा। योगेंद्र इस बात का कुछ उत्तर न देकर चला गया। वह एक चादर कंधे पर रख सीधे अक्षय बाबू के घर उपस्थित हुआ। अक्षय कुमार उस समय एक महाजनी हिसाब की बही लेकर कुछ सीख रहा था। योगेंद्र ने उसकी बही उसके साथ से अलग रख दी। यह सब पीछे होगा, अभी तुम अपने ब्याह का दिन ठीक करो। अक्षय ने चकित होकर कहा, क्या कहते हो?
दूसरे दिन नलिनी सवेरे उठकर जब बाहर आई तब देखा घनानंद बाबू अपने सोन, सोने के कमरे की खिड़की के पास एक आराम कुर्सी पर चुपचाप बैठे हैं। कमरे में बहुत असबाब तो ना था, एक चारपाई और एक कोने में अलमारी थी। सामने दीवार में घनानंद बाबू की स्वर्गीय धर्मपत्नी का बहुत पुराना चित्र था और उसी के पास उनकी स्त्री के बनाए पशम के गुलबंद आदि रखे थे। स्त्री की जीवित अवस्था में अलमारी में जो शौक की सामग्री जिस तरह रखी थी, अभी भी उसी तरह रखी है। नलिनी पिता के पीछे उनके पके हुए बाल चुनने के बहाने माथे पर उंगली फेरती हुई बोली, चलिए फिर आपके कमरे में बैठकर कल की तरह आपकी पुरानी बातें सुनूंगी। वे बातें मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। नलिनी के विषय में घनानंद बाबू की ज्ञान शक्ति इन दिनों प्रखर हो उठी है। आज उसके चाय पीने के हेतु इतनी जल्दी करने का कारण समझने में उन्हें कुछ विलंब न लगा। कुछ ही देर में अक्षय भी चाय की टेबल के पास आ पहुंचेगा और उसके आने के पहले ही नलिनी झटपट चाय पीकर पिता के कमरे में एकांत आश्रय लेना चाहती है। उसके इस आशय को घनानंद बाबू तुरंत समझ गए। उन्होंने नीचे जाकर देखा नौकर ने अब तक चाय नहीं बनाई, इसलिए वे जरा रुष्ट हुए। नौकर ने यह समझाने की व्यर्थ चेष्टा की कि आज वे नियत समय से पूर्व ही आ गए हैं, किंतु वे उसकी बात अनसुनी कर कहने लगे, मेरे नौकर नवाब हो गए हैं, उनको जगाने के लिए और एक नौकर की जरूरत हुई है। इस तरह वे कितनी ही बातें कह गए। नौकर झटपट तैयार कर चाय उनके सामने ले आया। घनानंद बाबू और दिन जिस तरह बातचीत करते करते बड़ी शांति से चाय का रसवादन करते हुए चाय पीते थे, आज वैसा न करके एकदम प्याला खाली करने लगे। नलिनी कुछ आश्चर्य करके बोली, बाबूजी क्या आज आपको कहीं बाहर जाना है? घनानंद, नहीं तो जाड़े के दिनों में गर्म चाय एकदम पी लेने से तुरंत पसीना निकल आता है, इससे शरीर हल्का हो जाता है। लेकिन घनानंद बाबू के शरीर से पसीना आने के पहले ही योगेंद्र अक्षय को लिए आ पहुंचा। आज अक्षय का वेश विन्यास और दिनों की अपेक्षा विलक्षण था। हाथ में चांदी की मूठ वाली छड़ी और सीने के एक और घड़ी की सुनहरी चैन झूल रही थी। उसके बाएं हाथ में एक बादामी कागज में लपेटी हुई किताब थी। और दिन अक्षय टेबल के जिस भाग में बैठता था, आज वह वहां ना बैठा। आज वह नलिनी के पास ही एक कुर्सी खींचकर बैठ गया और मुस्कुराकर कहने लगा, आज आपकी घड़ी कुछ तेज चलती है। नलिनी ने ना अक्षय के मुंह की ओर देखा और ना उसकी बात का कुछ जवाब ही दिया। घनानंद ने नलिनी से कहा, बेटी ऊपर तो चलो, जरा मेरी गर्म पोशाक को एक बार धूप दिखा दो। योगेंद्र, बाबूजी धूप तो कहीं भागी नहीं जा रही, फिर इतनी जल्दी क्यों? नलिनी अक्षय को एक प्याला चाय दो और मुझे भी, पर पहले अतिथि का सत्कार होना उचित है।
अक्षय ने हंसकर नलिनी से कहा, कर्तव्य पालन के लिए आपने इतना बड़ा आत्मत्याग देखा है, ये तो दूसरे सर फिलिप सिडनी हैं। नलिनी ने अक्षय की बात पर कुछ ध्यान न देकर दो प्यालों में चाय भरी। एक योगेंद्र को दिया और दूसरा प्याला अक्षय के आगे बढ़ाकर घनानंद बाबू के मुंह की ओर देखा। घनानंद ने फिर कहा, धूप तेज हो जाने से कष्ट होगा, अब चलो। योगेंद्र, कपड़ों को फिर कभी धूप दिखा देना, अक्षय बाबू आए हैं। घनानंद बाबू कुछ तीव्र होकर बोले, तुम सब बातों में धक्ल देते रहते हो, तुम अपनी जिद के आगे दूसरे का भला बुरा कुछ नहीं समझते, दूसरे को मर्मांतिक कष्ट देकर भी, भी अपनी बात रखने में बहादुरी समझते हो। मैं बहुत दिनों तक चुपचाप सहन करता रहा, पर अब मुझसे बर्दाश्त ना हो सकेगा। चलो बेटी, हम तुम ऊपर वाले कमरे में ही चाय पियेंगे। यह कहकर घनानंद बाबू नलिनी को साथ ले ऊपर जाने को उद्यत हुए। नलिनी ने गंभीरतापूर्वक कहा, बाबूजी जरा और बैठिए, आज आपने अच्छी तरह चाय नहीं पी। अक्षय बाबू, क्या मैं पूछ सकती हूँ कि कागज में मुड़ा हुआ यह क्या रहस्य है? आप सिर्फ पूछ ही नहीं सकती, बल्कि आप उसे खोल भी सकती हैं। यह कहकर अक्षय ने वह कागज में लिपटी हुई किताब नलिनी के आगे कर दी। नलिनी ने खोलकर देखा, वह टेनिसन का काव्य था। बहुत बढ़िया जिल्द थी। देखते ही वह भौचक सी ही रही। उसका चेहरा जर्द हो गया। ठीक ऐसी ही पुस्तक और ऐसी ही जिल्द वाली वह रमेश के उपहार में पा चुकी है और वह आज भी नलिनी के सोने के कमरे की दराज में बड़े आदर के साथ गुप्त रीति से रखी है। योगेंद्र ने कुछ हंसकर कहा, रहस्य अब भी प्रकट नहीं हुआ। फिर उसने किताब का सादा पेज खोलकर उसके हाथ में दिया। उस पर लिखा था, श्रीमती नलिनी देवी के प्रति अक्षय का श्रद्धा का उपहार। उसी समय नलिनी के हाथ से किताब छूटकर नीचे गिर गई और इस पर कुछ लक्ष्य दिए बिना ही वह पिता से बोली, चलिए बाबूजी। दोनों कमरे से बाहर हो गए। योगेंद्र की आंखें मारे क्रोध के लाल हो गई। शरीर थर-थर कांपने लगा। उसने कहा, अब मैं यहाँ नहीं रह सकता। यहाँ का रहना अब मेरे लिए असंभव है। मुझे कहीं स्कूल की नौकरी मिल जाए तो फौरन यहाँ से चला जाऊं। अक्षय, भाई तुम वृथा क्रोध कर रहे हो। मैंने तो तभी तुमसे कह दिया था कि तुम भूलते हो, तुमने ठीक नहीं समझा। पर बार बार तुम्हारे आश्वासन देने और आग्रह करने पर मैं अपने सिद्धांत से विचलित हुआ। परंतु मैं तुमसे सच कहता हूँ कि नलिनी का मन कभी मेरे अनुकूल नहीं हो सकता। वह कभी मुझे अंगीकार नहीं करेगी, यह तुम निश्चय जानो। उस आशा को छोड़ दो। अब ऐसा यत्न करो जिसमें नलिनी रमेश को भूल जाए। योगेंद्र, कर्तव्य की बात तो तुमने कह दी, पर इसका कुछ उपाय भी तो होना चाहिए। अक्षय, मुझे छोड़कर क्या संसार में वर होने योग्य कोई युवा पुरुष नहीं? जैसे हो सके एक अच्छा सा वर खोजना चाहिए, जिसे देखकर झटपट धूप में कपड़ा डालने की उनकी इच्छा प्रबल ना हो उठे। योगेंद्र, वर तो ऐसी वस्तु नहीं है जो इच्छा करते ही मिल जाए। अक्षय, तुम थोड़े ही में मैं घबराकर क्यों किसी तरह निरुद्धम बैठते हो?
मैं तुमको योग्य वर का पता बता सकता हूँ, परंतु शीघ्रता करने से काम ना होगा। पहले ही से विवाह का प्रस्ताव सुनाकर कन्या और वर को सशंकित करने में काम न चलेगा। पहले धीरे धीरे दोनों में घनिष्ठता होने दो और फिर दोनों के मन का भाव समझकर ब्याह का दिन स्थिर करना। योगेंद्र, उपाय तो तुमने अच्छा बताया, पर वर का नाम भी बता दो। तुम उन्हें अच्छी तरह नहीं जानते, सिर्फ देखा होगा। वही अपने कमल नयन डॉक्टर। योगेंद्र, कमल नयन बाबू? अक्षय, चौंकते क्यों हो? उनके कारण ब्रह्म समाज में बड़ी हलचल मची है। मची रहने दो, क्या इससे ऐसे उपयुक्त वर को हाथ से छोड़े दोगे? योगेंद्र, अगर मेरे किए होता तो मैं कभी उन्हें हाथ से न जाने देता, तथापि यत्न करूंगा। कमल नयन बाबू ब्याह कराने को राजी हो जाएंगे? अक्षय, आज ही हो जाएंगे यह मैं नहीं कह सकता, किंतु समय पाकर क्या नहीं हो सकता। तुम मेरी बात सुनो, कल कमल नयन बाबू की वक्तृता होगी, उस वक्तृता में नलिनी को ले चलो। उनकी बातें बड़ी मनोहारिणी होती हैं। स्त्रियों को चित्त आकर्षित करने के लिए ये वक्तृता शक्ति बड़े काम की चीज है। हाय रे, अनभिज्ञ स्त्रियां नहीं समझती कि वक्ता पति की अपेक्षा श्रोता पति कहीं अच्छा होता है। योगेंद्र, अच्छा कमल नयन के कुलशील का परिचय भी तो देखो। योगेंद्र, यदि उनके कुलशील के इतिहास में कुछ खोट भी हो तो उसके लिए तुम विशेष चिंतित ना होना। एक छोटा सा नुक्स होने से बड़े बड़े मूल्यवान पदार्थ सुलभ हो जाते हैं, तो ला मैं तो इसे लाभ ही समझता हूँ। अक्षय ने कमल नयन के कुलशील का जो वर्णन किया उसका संक्षिप्त वृत्तांत इतना ही है कि कमल नयन के बाप राजवल्लभ फरीदपुर जिले के एक छोटे से जमींदार थे। तीस वर्ष की उम्र में उन्होंने ब्राह्म धर्म की दीक्षा ले ली, परंतु उनकी स्त्री ने किसी तरह स्वामी का वह नूतन धर्म स्वीकार न किया और आचार विचार के संबंध में वह बड़ी सावधानी से पति के साथ स्वतंत्रता की रक्षा करके चलने लगी। उसका वह व्यवहार राजवल्लभ को अच्छा नहीं लगा। उनके पुत्र कमल नयन ने धर्म प्रचार के उत्साह और वक्तृत्व शक्ति के द्वारा युवावस्था प्राप्त होते न होते ब्रह्म समाज में खासा नाम पैदा कर लिया। फिर वे सरकारी डॉक्टर के पद पर नियुक्त होकर बंग देश के अनेक स्थानों में गए और हर जगह सचरित्र और चिकित्सा की निपुणता तथा अच्छे कामों के अनुष्ठान से अपना सुयश फैलाने लगे। इसी बीच एक नई घटना हो गई। वृद्धावस्था में राजवल्लभ एक विधवा के साथ ब्याह करने के लिए सहसा उन्मत्त हो उठे। कोई उन्हें रोक न सका। वे कहने लगे, मेरी वर्तमान स्त्री सच्ची सहधर्मिणी नहीं है, जिसके साथ धर्म में, मत में, व्यवहार में और मानसिक विचार में मिलान है, हृदय की एकता है, उसको स्त्री रूप में ग्रहण न करे तो बड़ा अन्याय होगा। बस राजवल्लभ ने सर्वसाधारण से धिक्कारे जाने पर भी उस विधवा के साथ हिंदू मत की विधि से ब्याह कर ही लिया।
इसके अनंतर कमल नयन की माता घर छोड़कर काशी जाने को उद्यत हुई। कमल नयन को जब यह हाल मालूम हुआ तब वे डॉक्टरी छोड़कर रंगपुर से चले आए। उन्होंने कहा, माँ मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा। माँ ने रोकर कहा, बेटा तुम मेरे साथ तुम सबों को किसी की बात मेल नहीं, मेरा आचार व्यवहार तुम्हारे व्यवहार से भिन्न है। ऐसी अवस्था में तुम मेरे साथ जाकर क्यों वृथा कष्ट सहोगे? कमल नयन ने कहा, माँ अब तुम्हारा मेरा व्यवहार एक सा रहेगा। कमल नयन ने अपनी पति त्यागिनी माँ अपमानित माता को सुखी रखने का दृढ़ संकल्प किया। वह माता के साथ काशी गया। माँ ने कहा, बेटा क्या मुझे बहू का मुंह ना दिखाओगे? कमल नयन बड़े संकट में फंसा और बोला, अभी क्या जरूरत है, समय आने पर देखा जाएगा। माँ ने समझा बेटा बहुत कुछ त्याग स्वीकार कर देने आया है, किंतु ब्रह्म समाज के बाहर ब्याह करना नहीं चाहता। तब उसने व्यथित होकर कहा, वत्स मेरे लिए तुम सन्यासी होकर रहो, यह कभी नहीं हो सकता। तुम्हारी जहाँ तुम्हारा जहाँ ब्याह करने की इच्छा हो करो, मैं उसमें बाधा न दूंगी। कमल नयन ने दो एक दिन सोच विचार कर कहा, माँ तुम जैसा चाहती हो वैसी ही बहू लाकर मैं तुम्हारी सेवा में नियत कर दूंगा। मैं ऐसी बहू कभी घर में न लाऊंगा जो तुम्हारी बात न सुने और तुम्हारी इच्छा के विरुद्ध काम करे कर तुम्हें दुख दे। यह कहकर कमल नयन अच्छी कन्या की खोज में अपने देश को गया। इसके बाद उसके इतिहास में कुछ गड़बड़ है। कोई कहता है उसने देश आकर चुपचाप एक अनाथ बालिका के साथ ब्याह किया था, परंतु ब्याह होते ही स्त्री समाप्त हो गई। कोई कोई इसमें संदेह करते हैं। अक्षय का विश्वास है कि विवाह करने जाकर उसने अन, अंत में इनकार कर दिया। जो हो, अक्षय की राय है कि कमल नयन अब जिसे पसंद करके ब्याह करेगा उसी को उसकी माता प्रसन्नतापूर्वक बहू बना लेगी। नलिनी सदृश गुणवंती कुमारी कल, कमल नयन को कहाँ मिलेगी? नलिनी का कोमल मधुर स्वभाव है, वह अपनी सास की यथेष्ट सेवा करेगी, कभी उसे कोई तकलीफ न देगी, उसकी आज्ञा मानकर सब काम करेगी। कमल नयन बाबू दो ही एक दिन में नलिनी के शील स्वभाव से भली भांति परिचित हो जाएंगे। इसलिए मेरी राय यही है कि किसी तरह दोनों का परस्पर परिचय करा दिया जाए।